हेलो दोस्तों आपका हमारे चैनल मितल अनलाइन क्लास्स में आपको श्वागत है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि Google Search Engine में जब किसी टॉपिक से रिलेटेड कोई असानी से अपनी रिक्वाइड इंफार्मेशन या जिसे इनफार्मेशन को आपकी जरूरत है उसको बहुत ही असानी से आप सर्च कर सकते हैं और इससे दोस्तों आपकी समय की बच्चत होगी तो दोस्तों वीडियो का सुरुआत करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार reverse को ऊपन कर लेंगे तो चलिए दुस्तों मैं यहांपे Google को Amaon कर लिया है , तो दोस्तों आप देख पार हो यहां पर व्मरा गैसा आप चारे ड करें अगर कोई इमेजपिस हमको सच्च करना है तो हम कैसे सच्च कर सकते हैं तो दोस्तों आपको जो भी इमाघ्र सर्च करना ह और search करने के बाद दोस्तों यहां पे जो दूसरा option देख पा रहे हैं आपको यहां पे all पहले से select है तो total information हमको मिल रही है अगर हमको सिर्फ image चाहिए तो जो यहां पे image लिखा इस पे हम click करेंगे तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमको image related यहां भे बहुत सारे photos हमको मिल रहे हैं तो दोस्तों जो हमरा अगला searching tips है अगर हमको कोई सब्द missing है अगर हमको कोई फेज या वाक्त में पूरी line अगर याद नहीं आ रहा है तो हम उसको कैसे google search में search कर सकते हैं example के तोर पर अगर हम मान लेते हैं जैसे एक कहवत है आम क्याम गुटलियों के दाम तो दोस्तों अगर हमको सुरू के अगर हमको याद है आम याद है आम के आम और दोस्तों अगर आपको बीच के आप जो फेज़ है अगर आपको याद नहीं है तो आप यहां पर इस्टार आने से आप यहां पे सर्च कर सकते हैं तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यह हमारा जो पैराग्राफ हम सर्च कर रहे थे तो यहां पे हमको पूरा का पूरा यह पैराग्राफ हमको मिल गया तो दोस्तों हमारा जो अगला टिप्स है कि अगर example के तौर पर हम बात करें Facebook का तो Facebook हमारा एक social networking website है दोस्तों अगर हम कोई पता करना हो कि Facebook जैसी और कितनी site हैं अगर इसके बारे में हमको जानकारी अगर हम प्राप करना चाहते हैं तो दोस्तों सिंपली इसके लिए आपको लिखना पड़ेगा और यहां पर यहां पर Facebook लिखेंगे और डाट काम तो दोस्तों यहां पर Facebook डाट काम जैसे लिखेंगे तो Facebook से रिलेटेड जितनी भी website होंगे इस तरह की उसकी information आपको मिल पाई तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहां पर Twitter है तो दोस्तों जो हमरा अगला टिपस है अगर आप Google सर्च में अगर किसी टॉपिक पर information आप सर्च कर रहे हैं और अगर आप चाहते हैं कि अगर हमको उसकी information पेडिया फॉर्म में मिल या है हमारा PowerPoint में मिल या है कहने का मतलब अगर हमको जो भी information चाहिए हम किसी specific file type में उसके information को प्राप्ट करना चाहते हैं तो उसको आप कैसे प्राप्ट कर शकते हैं तो जैसे यहां पर हम MP4 लिखेंगे तो दोस्तों जैसे सर्च करेंगे तो हमको वीडियो देख पा रहे हैं आपको Newton's last related हमको वीडियो यहां पर available हो रहे हैं तो अगर यहां पर यहां पर MP4 लिखा है अगर दोस्तों हम PPT लिख देता है PPT का मतलब हमको जो information चाहिए वो PowerPoint में चाहिए जैसे हम इंटर करेंगे तो देख रहे हैं दोस्तों हमको PowerPoint में आप information मिलना है तो दोस्तों इस तरह से हम जो information सर्च कर रहे हैं उसको specific जो है file type में हम information को search कर सकते हैं दोस्तों जो हमरा अगला टिपस है इसके अंतरगत मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई Google सर्च में information को search कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि वह information किसी specific types की website से ही हमको मिले तो उसको मैंने आप लिख दिया edu तो जैसे ही हम इसको search करेंगे तो दोस्तों यह information तो हमको मिलेगा लेकिन यह जो है educational website से मिलेगा तो देख पार हैं दोस्तों जितनी भी website आ रही है last में यहां पर edu आ रहा है तो दोस्तों जो अगला हमारा tips है अगर हमको किसी information को search करना है लेकिन अगर उसको हम एक time duration में अगर information को जानना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों आप कैसे आप time duration में किसी information को search करेंगे तो दोस्तों मैं यहां पर topic बिल्कुल सेम ले लेता हूँ जैसे example के तोरप मैंने newtons ला ले लिया इसको मैं यहां पर search करेंगे और search करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हैं जो यहां पर tools लिखा इस पर हम click करेंगे जैसे इस पर click करेंगे तो आप यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर लिखा है anytime कहने का मतलब अगर आप past hour में अगर इस topics related कोई information अगर publish हुई है तो इसकी information आप past hour या past 24 hours या आप देख पा रहे हैं past year, past month, past week तो दोस्तों जैसे यह example के तोरप अगर हम यहां पर past week लिखत तो दोस्तों अगला जो हमारा searching tips है अगर आपको कोई information आपको Google search में search करना है तो अगर जो भी title है अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ वही information आपको मिले तो दोस्तों आप इसको कैसे search कर पाएंगे तो example के तोर पे जैसे मैं यहां पे एक पैरा लिख लेता हूं how to remain happy तो दोस्त से related information मिले तो दोस्तों आपको last में टी आई टी ली लिखना है तो जैसे इसको हम search करेंगे तो दोस्तों हमको इस से related हमको information हमको मिल जाएगा जो भी हमने title दिया है तो दोस्तों करना क्या है कि जो भी information आपको search करना उसको लिखना और last में आपको title लिख देना है दोस्तों जो अगला हमारा सर्चिंग टिप्स है इसके अंतरगत मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई information search करना चाहते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि वह information किसी specific website से ही related हो तो उसको आप कैसे search कर पाएंगे तो दोस्तों example के तोर पर यहां पर मैंने न्यूटन्स ला लिख लिया और हम चाहते हैं कि यह information हमारा जो है अगर किसी particular website से ही related हो तो दोस्तों मैं यहां पर लिख लेता हूँ चलिए मैं दोस्तों www.jagjagrant.com अगर हम चाहते हैं कि न्यूटन्स ला जो हमारा लिखा है यह information हमारा दैनिक जागरण में से related बेपेजस से आए तो इसकी information आप कैसे प्राब करेंगे तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कैसे आपको लिखना है और finally दोस्तों आप इसको search करेंगे तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं जो भी information मिला यहां पर देख रहे हैं जागरन जोश या जागरन जोश मतलब जो भी information मिलेगा या specific इसी URL इसी website से हमको मिलेगा तो दोस्तों अगला जो हमारा searching टिपस है इसके इंतरगत मैं बताऊंगा कि अगर हम गूगल सर्च में कोई information को सर्च करना चाहते हैं लेकिन हम चाहते हैं कि कुछ specific information उसके अंतरगत न आये तो उसके लिए आप क्या करेंगा दोस्तों इसके लिए आपको माइनस साइन इस्तिमाल करना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों यहां पर हम जान लेते हैं तो यहां पर धुस्तों रेалеटे़ ले लेता हूँ Newton's law यहां पर तीन law है अगर हम चाहते हैं कि इसमें दूसरा law नहा है तो दूस्तों यहां पर देख पा रहा है मैंने यहां पर minus लिख दिया है और यहां पर हम ली देएंगे सकेंड लाँ कि नूटन्स लास related information मिलेगी लेकिन दूसरा जो ला का information है वो हमको नहीं मिलेगा तो दोस्तों minus sign से क्या करते हैं उस कोई specific information को क्या करते हैं reduce कर देते हैं तो दोस्तों मैं यहाँ पर सरच करके दिखाता हूँ तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहां पर जो भी यहाँ पर aumento ना पहला और तीसरा हो गाया जो आगला मैंस है इसमें अगर और कोई information आप Google सरस्च में सरच कर रहे हैं तो अगर आप चाहते हैं कि exact information इसके यह लिए दोस्तों, आप क्या करेंगे जो भी आप information सर्च करेंगे उसको double inverted kama में लिखेंगे, तो दोस्तों एग्जामपल के तौर पे मैंने यहां पर एक ही एग्जामपल लिया जैसे हम ने यहां पर लिख लिया न्यूटन्स ला और अगर दोस्तों हम इसको सर्च करते हैं तो होगा कि अगर दोस्तों गर इसको हम सर्च कर रहे हैं तो हमको जो information मिलेगी या तो न्यूटन्स related हो वह information मिलेगी ला से related information मिलेगी और दोनों का combination न्यूटन्स ला मतलब total दोस्तों आप तीन तरह की information मिलेगी लेकिन आप चाहते हैं कि सिर्फ एक तरह की information मिलेगी तो दोस्तों आपको इसको क्या करना डबल inverted कामा में आपको इसको close कर देना और इसके बाद अगर इसको आप सर्च करेंगे तो सिर्फ और शिर्फ आपको न्यूटन्स लाग के ही information आपको exact मिलेगी तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप किसी भी information को Google Search में आसानी से बेहतर तरिके से कैसे सर्च कर सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो आपको बढ़िया लगा हो क्रिपिया कमेट करके बताएं और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में सेर करिए, थैंक्यू, है विनाइस टे,